नमस्कार दोस्तों, बात करेंगे इस वीडियो में CESC स्टॉक के बारे में, यानी कैलकाटा इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई कॉरपोरेशन नौ सौ रुपये का स्टॉक है। आज की डेट में जो है नब्बे परसेंट डाउन देखने को मिल रहा है, यानी नब्बे रुपये पर ट्रेड कर रहा है। तो देखेंगे क्या गिरावट का रीज़न है। ये गिरावट एक्चुअल में नहीं है, स्टॉक स्प्लिट की एक्स डेट आज थी तो स्टॉक जो है स्प्लिट हो चुका है। चैनल पर नए आए हैं, पहली बार आए हैं, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके अभी कर लें, साथ ही बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें। तो देखिए बात करें अगर CESC के डेली चार्ट की, NSE पे चार्ट मैंने ओपन किया हुआ है। यहाँ पर आप देख रहे हैं स्टॉक की कल की जो है क्लोजिंग करीब करीब नाइन्टी नौ सौ रुपये के आसपास है और आज की ओपनिंग आप देखेंगे करीब करीब नब्बे रुपये की है। तीन रुपये की बाइंग फिर भी स्टॉक में नीचे के स्तरों से आ चुकी है। तो देखिए जैसा कि आप रीज़न जानते ही होंगे, मैं आपको दिखा दूं इवेंट्स में आप देख सकते हैं face value change from ten to rupees one, यानी वन टू वन बाई टेन के रेशो में स्टॉक जो है स्प्लिट हुआ है। आज की डेट यहाँ पे एक्स डेट थी, तो इसका अर्थ ही होता है नौ सौ रुपये के प्राइस पे सपोज कीजिए आपके पास एक शेयर था तो आज की डेट में नब्बे हो गया है, आपके नंबर ऑफ शेयर जो है दस हो गए। यहाँ भी आपका इन्वेस्टमेंट अमाउंट जो नौ सौ था अभी भी आपका नब्बे जो है रुपए के हिसाब से दस शेयर्स यानी आपके पास हो गए, तो नौ सौ रुपये ही आपके पास इन्वेस्टेड है, यानी आपकी मूल रकम सेम है। यहाँ स्टॉक का स्प्लिट होने की वजह से फेस वैल्यू जो है एक हो गई है दस की तुलना में, और नंबर ऑफ शेयर्स जो है जिसके बाद जितने भी थे वो नंबर ऑफ टेन से जो है मल्टीप्लाई कर दिए गए हैं, यानी दस गुना आपके शेयर्स हो गए हैं। तो ये आप देख सकते हैं यहाँ पर प्रीवियस क्लोज यानी कल की क्लोजिंग है आठ सौ बयासी रुपये की। आज की डेट में स्टॉक जो है टेन टाइम्स लेस जो है ओपन हुआ है, एटी नाइन रुपीज़ के लेवल पे आपको ओपन होते हुए देखने को मिला है। और साथ ही करंटली मैं बात करूँ तो अभी स्टॉक में आप देखेंगे eighty nine point five eight percent की गिरावट आपको देखने को मिल रही है, यानी सात सौ नब्बे रुपये स्टॉक डाउन देखने को मिल रहा है और इक्यानवे पॉइंट नब्बे का फिलहाल स्टॉक का सीएमपी चल रहा है। देखिए जिन लोगों के पास पहले से होल्ड था उनको तो नो डाउट आज की डेट में नंबर ऑफ शेयर्स जो उनके हैं दस से गुना कर दिए गए हैं, दस गुना उनके शेयर्स हो चुके हैं। लेकिन जिन लोगों ने अभी तक नहीं लिया है तो देखिए ये बात करेंगे इस वीडियो में, क्या ये प्राइस वाकई स्टॉक को लपक लेने का है, कैसी कंपनी है, नौ सौ का स्टॉक नब्बे में मिल रहा है तो क्या इसको बाई कर सकते हैं। तो देखिए कंपनी का मैंने मंथली चार्ट ओपन किया हुआ है, कंपनी वाकई अच्छी है, बुरी नहीं है। मैं अभी फाइनेंशियल डेटा अब आपको अभी इसका दिखाऊंगा तब आप समझ जाएंगे। ये आप यहाँ देख सकते हैं स्टॉक अपने दो हज़ार चार के लेवल के आसपास पहुँच गया है और दो हज़ार चार से लेके दो हज़ार आठ में स्टॉक इतनी तेज़ी से भागा, यानी करीब करीब नब्बे रुपये से लेके सात सौ पचास रुपये तक स्टॉक दो हज़ार चार से लेके दो हज़ार आठ यानी चार सालों में पहुँचते हुए देखने को मिला। यानी करीब करीब स्टॉक ने सात से आठ गुना का रिटर्न दिया था इन दो हज़ार चार से लेकर दो हज़ार आठ के सालों में। उसके अलावा भी मंथली चार्ट आपका सामने है, काफ़ी उतार चढ़ाव भी स्टॉक देखता है, लेकिन लगातार दो हज़ार सोलह से लेकर देखेंगे दो हज़ार अट्ठारह तक, तब भी स्टॉक ने जो है करीब करीब चार सौ रुपये से लेकर एक हज़ार से ऊपर के रुपये के टारगेट दिए थे, यानी ढाई से तीन गुना का अमाउंट स्टॉक ने दो हज़ार सोलह से दो हज़ार अट्ठारह के पीरियड में भी किया है। तो कंपनी बुरी नहीं है, नो डाउट बढ़िया कंपनी है, इलेक्ट्रिसिटी का बिजनेस है इन लोग का।
तो यहाँ आप देख सकते हैं शॉर्ट में कंपनी का परिचय। Cesc Limited is an integrated power utility company engaged in the generation and distribution of electricity. Cesc Limited Limited was incorporated on March 28, 1978 with the name of Calcutta Electricity Supply Corporation India Limited. तो देखिए फाइनेंशियल नंबर्स के बारे में जल्दी से बात कर लेते हैं, आपको ब्रीफ में दिखा देता हूँ। ये सारा रेवेन्यू मैंने ओपन किया हुआ है, एनुअल ये सारा फिगर है जो कि 2017, 18, 19, 20 और 21 का है। 21 का यानी 21 का अब तक का है और जो कि आप स्क्रीन पे देख रहे हैं। तो देखिए बात करें यहाँ आपको रेवेन्यू में कंपनी के लगातार जो है ग्रोथ देखने को मिल रही है, तो काफ़ी अच्छे नंबर है, कुछ भी एक्सप्लेन करने की यहाँ ज़रूरत नहीं है। क्लियरली आप जो बार है फॉर्मेशन बार का लगातार बढ़ते क्रम में देख रहे हैं। उसके अलावा ये देख सकते हैं मैंने रेवेन्यू कंपनी के रेवेन्यू के बाद अब ये कंपनी का नेट प्रॉफिट मैंने ओपन किया हुआ है, यानी कंपनी ने जो नेट प्रॉफिट किया टैक्सेस एक्सपेंसेस सारे निकालने के बाद शुद्ध मुनाफा जो 2017 से लेकर अब तक कंपनी ने गेन किया है वो भी लगातार आपको बढ़ते हुए देखने को मिल रहा है। यहाँ भी कुछ एक्सप्लेन करने जैसा नहीं है। उसके अलावा एनुअली ईपीएस मैंने ओपन की है तो बहुत दमदार ईपीएस है, 100 की ईपीएस मतलब वाकई मैं कहूँगा बहुत दमदार ईपीएस होती है। स्टॉक नौ सौ रुपये का है और कंपनी 100 की ईपीएस कर रही है, तो अपने आप में काफ़ी तगड़ा नंबर ये देख सकते हैं आप। 2017 से लेकर 21 का है, ईपीएस में लगातार ग्रोथ है। ईपीएस का आंकड़ा हमेशा नेट प्रॉफिट को फॉलो करता है। नेट प्रॉफिट कंपनी का बढ़ रहा है तो ईपीएस भी नो डाउट बढ़ेगा। कंपनी का आरओई मैंने ओपन किया हुआ है, वो भी आप देख सकते हैं पिछले सालों से बढ़ा ही है और आपको 2020 से 21 में हल्का सा जो है डाउन दिखेगा, एकदम मामूली डाउन है, करीब करीब फ्लैट साइज देखने को मिल रहा है। उसके अलावा एक कंपनी का डेट टू इक्विटी रेशियो आप देखेंगे 17 से लेके 21, तो ये भी कंपनी ने जो है मेंटेन किया हुआ है। डेट को कुछ खास कम तो नहीं कर पाए, लेकिन बीच बीच में डेट बढ़ा भी है तो उसको फिर से मेंटेन ही कंपनी ने रखा है। कुछ खास यहाँ पे डेट में भयंकर उछाल नहीं है, ओवरऑल मेंटेन किया हुआ है। तो अब ये जो नंबर आप देख रहे हैं ये क्वार्टरली बेसिस पे मैंने पिछले 5 क्वार्टर के ओपन किए हैं, जून 20 से लेके जून 21 तक के हैं। नंबर आप स्क्रीन पे देख रहे हैं। ये सारा रेवेन्यू है कंपनी का, इसमें भी जो है थोड़ा बहुत उछाल जो है उतार चढ़ाव आपको देखने को मिल रहा है। बाकी ओवरऑल नंबर आप पिछले सभी क्वार्टर से देखेंगे तो जून 21 के यानी क्यू वन के नंबर्स कंपनी ने पोस्ट किए थे, वो पिछले जो है 5 से 6 क्वार्टर से सबसे ऊंचे पोस्ट किए गए हैं। उसके अलावा मैंने ओपन किया नेट प्रॉफिट, यानी पिछले 5 क्वार्टर का नेट प्रॉफिट आप देख रहे हैं तो कंपनी का नेट प्रॉफिट मार्च तक तो लगातार ग्रोथ ही किया था, लेकिन मार्च के बाद में यहाँ पे आपको डिक्लाइन जरूर देखने को मिल रहा है। क्यू टू के नंबर कंपनी पोस्ट करेगी जल्दी ही, अगले महीने संभावित नंबर आना स्टार्ट हो जाएंगे, तो उसमें देखेंगे अच्छे नंबर की उम्मीद है। उसके अलावा जैसा कि मैंने आपको बताया ईपीएस का नंबर ये है, ईपीएस हमेशा जो है नेट प्रॉफिट को फॉलो करता है, तो ईपीएस कंपनी का मार्च 21 तक बढ़ते हुए देखने को मिला था, लेकिन जून के नंबर थोड़े डाउन थे, उसके चलते जून का ईपीएस भी आप डाउन ही देख रहे हैं और ओवरऑल जो है साढ़े बीस का ईपीएस बुरा नहीं है। तो देखिए अब बात करते हैं क्या इस स्टॉक को इस प्राइस पे बाय करना चाहिए, तो मेरी तरफ से बिल्कुल यस है, मेरे हिसाब से करना चाहिए। प्राइस काफ़ी सस्ता स्टॉक का हो चुका है, भले ही स्टॉक स्प्लिट हो गया है लेकिन कंपनी वही है, दाम आपको सस्ते में ही मिल रहा है। और देखेंगे तो स्टॉक में बाइंग भी आना स्टार्ट हो गया। मैं 5 मिनट का अगर चार्ट दिखाऊँ तो आप क्लियरली यहाँ पे समझ पाएंगे। तो ये देख सकते हैं आप, इसको पीछे जब लूँगा तो ये जो है एक गैप आपको देखने को मिलेगा, इसलिए मुझे आपको आज ही का चार्ट दिखाने के लिए इस गैप को जो है थोड़ा हाइड करना पड़ेगा। तो ये आप देख सकते हैं ये कंटिन्यूसली जो एट्टी नाइन रुपीज़ के जो बल्कि उससे भी नीचे करीब करीब एटी एट एंड हाफ के प्राइस से स्टॉक में लगातार ये पाँच पाँच मिनट की कैंडल में आप बाइंग देख रहे हैं। मुझे लगता है आने वाले कुछ जो है दिनों में, वीक्स में स्टॉक आपको अगेन हंड्रेड के पार आराम से जाते हुए देखने को मिल सकता है, उसमें कोई समस्या नहीं आएगी। और कंपनी बाय करना चाहते हैं आराम से करिए, व्यू को लॉन्ग रखिए, कंपनी अच्छी है, कोई उसमें दो राय नहीं है, डिविडेंड भी कंपनी पे करती है। चलिए सी एस सी के बारे में हमने बात कर लिया। आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। धन्यवाद।